अक्टूबर से चार क्लासें होने वाली हैं आपकी, केमिस्ट्री की दो, फिजिक्स एंड मैथ्स। पता है ये बात? हाँ पता है ये बात, पता ही नहीं होगा, है ना? अक्टूबर में, अक्टूबर से, ठीक है, आपकी चार क्लासेस पर डे होंगी, पता है? वेरी गुड, ये होती है अच्छे बच्चे की निशानी, ठीक है। चार क्लासेस आपकी होने लगेंगी, जिनको नहीं पता है देखो ये अभी सो के जागेंगे। और मैं आप सभी लोगों की मदद कर रहा हूं कि अभी भी अगस्त सितंबर दो महीने हैं, ठीक है। हाँ, जो बच्चे बाद में जागेंगे, ठीक है, ये इन सबका मैं पेन बता देता हूं पहले ही, ठीक है। ये बच्चे बाद में जब जागेंगे कि अरे पेपर आ गया पढ़ना पड़ेगा, तब तक देखेंगे अरे चार क्लास, सर इतनी ज्यादा क्लासेस करा रहे हो, हमें प्रैक्टिस का टाइम नहीं मिल रहा। बेटा ये जो आपका टाइम है, ठीक है, ये जो आपका टाइम है अच्छे से यूटिलाइज कर लीजिएगा, ठीक है, हाँ अच्छे से यूटिलाइज कर लीजिएगा, क्योंकि अक्टूबर के बाद, अक्टूबर से अक्टूबर नवंबर दिसंबर आपकी चार क्लासेस पर डे चल रही होंगी। ओके, यस, थकावट भी होगा, हाँ एक ही जगह बैठे बैठे बोरियत भी होगा, नेगेटिविटी भी आएगा, लेकिन भूलना मत बेटा, कुछ ही महीनों बाद आपको वही चीज मिलने वाली है जिसके लिए आपने ड्रॉप लिया था। जो आपके जो आपके दोस्त एक सेमेस्टर पार कर चुके होंगे तो आप बिल्कुल उनके पास पहुंच चुके होंगे। हाँ, डीपीपी कैसे करेंगे? अभी अपने टाइम को मैक्सिमाइज करके रखिएगा बेटा, ठीक है, अपने टाइम को मैक्सिमाइज करके रखिएगा। और मैं आप सभी लोगों को बता रहा हूं, अक्टूबर नवंबर दिसंबर में आपको दिक्कतें बढ़ने वाली हैं। ये ऑल ओवर इंडिया की कहानी है, सिर्फ आपके साथ की कहानी नहीं है। पहले तो आप ये समझिए, पैनिक नहीं करना, ये समझिए ऑल ओवर इंडिया की कहानी है, सभी के साथ ऐसा होगा, पूरा सिलेबस पढ़ना है, समय कम है तो ऐसा चलना ही है। दूसरी बात, जेई मेंस वन का टारगेट आपका क्लियर होना चाहिए। जेई मेंस वन का टारगेट यह है, कंप्लीट सिलेबस आपके पास होना चाहिए। जेई मेंस टू का टारगेट आपका यह होना चाहिए कि all PYQs, all DPP, all the questions, all the homeworks आपके कंप्लीट होने चाहिए। और फिर एडवांस तक का आपका टारगेट यह होना चाहिए कि सभी जो आपने कंसेप्ट सीखे हैं उनको अच्छे से आप अप्लाई कर पाए। टफ बिल्कुल नहीं है, स्टेप्स हैं यहां पर, अगर आप स्टेप्स को ज्यादा कूदने की कोशिश करेंगे तो आप गिर जाएंगे। Clear? Yes yes, very good very good very good. अच्छा एक चीज और, कल मैं फैजल सर से बात कर रहा था, ठीक है, तो फैजल सर ने एक बात बोली, ठीक है, कि जिस प्रकार गैस हाई प्रेशर से लो प्रेशर अपने आप मूव करने लग जाती है, ठीक है, उसी प्रकार से जैसे जैसे हमारा बैच आगे कंटिन्यू होगा, ठीक है। तो क्या होता है, 1.0 आया, कल सलीम सर से भी बात हो रही थी, मैं उनको भी ये कह रहा था और सर कह रहे बिल्कुल सही बात है। <laughs> पहले क्या हो रहा था, बच्चे 1.0 करें या 2.0 करें, अब 2.0 करें या 3.0 करें, ठीक है। अब मैं आपको बताना चाहता हूं कि आप कौन सी गैस में लाई करते हैं, ठीक है। अब क्या हो रहा था, जब 1.0 का स्टार्ट हुआ था तो बहुत सारे बच्चों ने एडमिशन लिया। जब 1.0 का प्रेशर बढ़ रहा है, अब टीचर पढ़ाना स्टार्ट करेंगे तो प्रेशर आएगा, होमवर्क आएगा, टेस्ट आएगा, डीपीपीज होंगी, सब कुछ होगा। जैसे जैसे प्रेशर बढ़ने लगा तो गैस के कुछ पार्टिकल 1.0 से उड़ के कहां आ गए, 2.0 में। सर हमको हमारे हिसाब से पढ़ा दीजिए। हाँ, स्टार्टिंग में यहां प्रेशर कम था तो खूब बकैती कर रहे थे यहां पर। फिर जब यहां पर भी प्रेशर बिल्ड होने लगा तो ये गैस के पार्टिकल मूव करके दूसरी साइड चल जाएगा। प्रेशर 1.0 और 2.0 में प्रेशर ऑलमोस्ट सेम हो चुका है, ठीक है। 1.0 और 2.0 में प्रेशर ऑलमोस्ट सेम हो चुका है। अब बच्चा इधर उधर नहीं भागेगा। यहां से जो हाई प्रेशर से लो प्रेशर मूव होते जा रहे थे, अब 2.0 से भी उठ के कभी 3.0 गए होंगे, ठीक है। 3.0 के बाद 4.0, फास्ट ट्रैक, यूट्यूब, ये गैस के पार्टिकल मूव करते करते आखिरी में आपको यूट्यूब पे मिलेंगे, ठीक है। हाँ मैं बता रहा हूं, ये सच बात है, <laughs> बिल्कुल एप्ट बात है ये। अब बात यह है कि जो प्रेशर झेलता जा रहा है गैस का, वो एनर्जी अब स्टोर करेगा। भाई देखो, अगर आपने गैस को कांस्टेंट वॉल्यूम पर कर दिया है तो अब आप उसको हीट करेंगे तो हमारे पास प्रेशर भी बढ़ रहा है और एनर्जी, इंटरनल एनर्जी बढ़ रही है। अब ये बच्चे 1.0 एंड 2.0 के बच्चे जब अब प्रेशर झेल रहे हैं, अब उनके दिमाग में इंफॉर्मेशन जानी स्टार्ट होगी, ठीक है। जो हमेशा इधर उधर इधर उधर, सर हमें ये भी चाहिए, हमें ये भी चाहिए, ये पता क्या कर रहे हैं, जहां प्रेशर बढ़ा वहां से मूव करके कहीं पर हमें थोड़ा सा आराम मिल जाए, आराम कहीं नहीं मिलता है। फिर 2.0 से 3.0, 3.0 से 4.0, 4.0 से फास्ट ट्रैक, फास्ट ट्रैक से यूट्यूब, ये ऐसे चलते चलते एग्जाम तक पहुंच जाते हैं। लो प्रेशर मूव करते करते फिर एग्जाम में अचानक से आता है हाई प्रेशर, फट जाते हैं, ठीक है, क्लियर। तो I hope आप सभी लोग, हाँ ये फैजल सर की थ्योरी है, <laughs> मेरे को बिल्कुल सही लगी। हाँ ये फैजल सर की थ्योरी है, ठीक है, मेरे को बिल्कुल सही लगी। हाँ बात तो यही है, यस, ठीक है। तो बेटा हाँ लो प्रेशर एरिया भी आगे आपको मिलता चला जाएगा, ठीक है। हाँ आगे वाले बैचेस में स्टार्टिंग में वहां पर भी लो प्रेशर है, वहां पर भी फिर हीटिंग होएगी, वहां पर भी प्रेशर बढ़ेगा, ठीक है। तो वहां से भी कुछ कूद के आगे भागेंगे कि भाई आ, कोई और बता दे हमें आसान तरीके से, आसान कहीं है ही नहीं, ठीक है। जो पढ़ाना है वो पढ़ाना है, सिंपल सी बात।